वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर पांज विच तोहनु सारे अनु जी आयां मैं अर्शंदर पाल कौर आज तोहडे लही पार्ट नंबर पांज लेके हाज रहां चलो पार्ट नंबर पांज पढ़ दे हां आज दा पाठ बड़ाई प्यारा है आज दा पाठ नानी जी दे क्रेलू नुस्खे नानी जी तो अनु सारे अनु पता नानी जी कौन हुन दे हां नानी जी तो आडे माता जी दे माता जी हुन दे हां म म म दे, म म म म waterfall है, तो आणो सारे आनो बहुत प्यार कर दे है. है ना? Now we'll start today. नानीothy किस तरह खासने? ते नानीजी की की कर दे ने? नानीजी दी सेथ किस तरह दी है? से शबने जानागे तो आपने नणी याद आजाने है तुस तानु अपने नणी याद आयाने है ठीक है? Aa interactions with the जानी नाल रहे हो जा दादी जानी हो जाना एव दधी चारे वीच अवीच, वादी जाना आजाने है ठीक है? So, चलो, पहला आसी सिख देयां, इदे विच पार्थ दे विच जडी वोकेबलरी होएगी, ओदे बारे आसी गाला करांगे, ठीक है? So, नानी जी तानु दासी दिता ते करेलू नुस्खे की हुंदे है, होम रेमेडीज, जब तुसी ठीक फिल नी कर दे, तानु कुछ खास चीजां खांदे हो, कुछ खास तरहां त्यान राखे दे, उनना बरे अपागलना करांगे, ठीक है? आज ए तादी वोकेबलरी है, पहला नमबर, चूरन, एक डिजस्टि पावडर, हना? So, जिसरां गला तादा थ्रोट, कदी गला दुखदा हुंदा है? So, अद कफ, right? खुछ रहने, हैपी, डिस्पोजिशन, के कौन किस तरहां दा मैसूस करदा है, किद दा दा रहन दा है? ठीक है? So, खिड़या खिड़या रहनदा है, खुछ रहनदा है कोई है ना? बेमार, सिक, अपने ओन, तेल दी मालेश, ओल मिसाज, निच्छा, स्नीज, निच् ये नानी जी हन, नानी जी तस्वीर है, तुसी अपने नानी जी नो अथे विजुलाइज कार सकते हो, नान बरे सोच सकते हो, ये मेरे नानी जी हन, मेरे नानी जी बजुर्ग हन, पर बहुत खुश रहने हन, ओना दी सेत भी चंगी है, ओनाना जी नाल रोज सेर भी कर दे ह कदी कदी ओ बिमार भी हो जान्दे हन पर ओ अपना इलाज आप ही कर लेंदे हन। सब्सक्राइब कर लेंदे हैं कि आधे चलियां थाथ तुसी इस पार्ट विच सुन्या के किमे नानी जी अपना ख्याल रखते हैं, किस रहा हो अपने डॉक्टर आप ही हैं, ते बाकी सारे अदेवियों हो डॉक्टर बांजान दे हैं, जदो किसे नू कोई भी तकलीफ हुंदी है, नानी जी जरूर उना दी तकलीफ कट करन ले, उना नू कोई ना कोई सुझा जरा जरूर दे हैं, ठीक है बच्चे हो, यह तुसी देख्या कि इस पार्ट विच दोसो स्ताई शब्द हन हैं, तो तुन याद है तुसी अपना टाइम लगाके, टाइमर लगाके तुसी टाइम नोट करना कि एक मिंट विच तुसी किन्ने पड़ देओ, ठीक है, तो तुसी इस पार्ट विच तरह करोगे, फिर तुसी रोज प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, तो अपना अगले सफेते जान देयां, तो उथे देखते हैं, कैसी उथे चाके उथे की करना हो, ठीक? हाँ जी, सो इथे तरह हैगा सोंवार करदा काम, हुन्हें अपना नानी जी बारे पड़िया सी, ते इथे तरह वास्ते कुछ गुछ गुश्चन्स है के ने, जिना देन आल तुसी इदर ले आंसर्स मैच करने हैं, सो बच्चियों तरह तरह मौफिच ओने हैं, कि साड़े क किताब विच कुछ गल्तियां सान, जिदे करके सानू लगया कि जैसी तो आनो आंसर्स दे आंगे, प्रशना दे उत्तर दे आंगे, तो आड़े ले हल्प हो जाएगी, सो मौफिच ओने हो दे ले ले ते आज लाल विच लिखे हुए हैं, तो आड़े ले असी आंसर्स फिक हो सके, ठीक है, सो नानी जी दे बारे कुछ दसो, सो नानी जी दी से चंगी है, ओ नाना जी नाल रोज सेर कर दे हैं, ठीक, नानी जी किस तरह दे हैं, नानी जी बज़ुर्ग हैं, अते ओ खुश रहने हैं, ठीक, नानी जी जाद बिमार हुन दे हैं, ता की कर दे हैं, ठीक सो नानी जी गरम-गरम पाणी नाल गरारे कदों कार दे हन, जदो उना दा गला दुखता है, ठीक, नानी जी अद्रक्ते शैदी चा कदों पिंदे हन, जदो उना नू खंगोंदी है, ठीक, नानी जी खिचडी कदों खांदे हन, जदो उना दा टेड़ दुखता है, जदो गो कई गल्ला याद आगी हैं होनगी हैं बच्चों एहे पाठ पढ़ दियां कि जदो ताड़ा कदी गला खराब होंदा है तानु कदी जुकाम होवे तानु कदे मम्मी जा नानी जी जा दादी जी एक एंदेहान के बेटे तुसी आइसक्रीम नी खानी ठंडा पानी नी पीना को इसरा करके ऐसरा अगला ठीक है सो एसाड़ा क्रेलू नुस्खे होंदे है होम रेमेडीज जी इनाल सानु लगदा है कि जी साड़ा कोई ठीक नहीं ते और जल्दी-जल्दी ठीक फील करें सो आसी योदेली कुछ कर सकिये सो एक क्रेलू नुसके इस वास्ते होंदे होंदे जाना ही पेंदा डॉक्टर दे पर असी उस तो पहले शी कारदे ओड पॉड इनना नू केंदे या कारदे ओड पॉड असी कारदे जिडिया क्रेलू रेमिडीज असी कारदे या सो बुद्धवार्दा तो अड़ा करदा काम हुन देखो तो अड़िकोले एदे विच ज्यादा च्वाइस है गिया multiple choice question है गया है सो तुसी एदे विच्चो सही भला चोणना होंदा ठीक खांग दी दवाईलो गरारे करो शैदा ते अद्रक दी चाप पियो कदो एदे विच्चो तुसी सही आंसर चुनोंगे किच्डी खाओ अराम करो किच्डी कदो खानी है जदो टेड़ दुखदा है ठीक है सो तनु कलू दे दितता तो एदे विच्च लाब के तुसी लिखोगे गरम-गरम पानी नाल चुलियां करो कदो जदो ताड़ा रोन दिल करदा यह वाले जदे हधी है घड दे नाल चुलियाओ के लिखनी है So, ऐवाले जड़े हागया questions, तो आडे, next वाला जड़े हागया exercise, ओदे विच तुसी रियर्रेंज करके लिखने हागया, जड़ा sentence सही बांड सके, ठीक, okay. वीरवार करदा काम, वीरवार करदा काम तुसी किस तरह करोगे, तुसी किसे देन आलकार विच गाल करोगे, तुक to a family member and find about family treatments in your home, हना? सो तुसी वनानु पुछोगे के मम्मी जा, नानी जी, जान दादी जान, किसे नो भी हना, सो डाडी जी नु पुछाक दे कै कोई sickness जीदा तवार्दे करदे विच तुसी किमें treatment करदे, ओ, ठीक, ते तुसी नानी जी वाले पार्ट दे विचो help भी ला सकते हो आपा पिछले पार्ट वेच गिंती सिखी सी चाली तक, ठीक सो होन तुसी ओदे विचो एकी तो लेके चाली तक तुसी ते गिंती लिखनी है एकी बाई, तेई, चौवी, पच्ची, छबीस, ताई, अठाई, उनती, ती, एकती, बती, तेटी, चौनती, पैंती, छती, सैंती, अठती, उनताली, चाली और दो वरी तुसी लेक सकोगे तो आदे को ले इथे दो वरी लिखनवास दे जड़े है गया जगा बनी होई है प्रैक्टिस जारी रखो ताँ जो तो आड़ी जड़ी पंजाबी विचरवानगी बने ते तो आनू पंजाबी दे सोने जड़ी वोकेबलरी तो आनू याद होजे ताँ जो तुसी बाउस सोनिया कॉमपोजिशिशन्स लेक सको ठीक, ओके जी आजे नही वाईगुर जी का खाल्सा वाईगुर जी की फते